हेलो, नमस्ते, स्वागत है आप सभी का दे न्यू वर्ल नारी की नई जगत में और आप जैसके 21 को फूल मून है, तो फूल मून का क्या एफ़ेक्ट रहने वाला है हमारे लाइफ पे इस मन्त जो जुलाई, लांच जुलाई हलांकि आप एक तरीके से लांच जुलाई हाफ जुलाई से जादा ही बीच चुका है, तो इसका क्या असर होने वाला है, इस बार जो फूल मून पे आपके अंदर जो इमोशन उठेंगी, जो भावनाई आएंगी, जो आपके थौर्स आ रहे हैं, वो अब तक जो अभी पिछले मन से अब तक जो आपने लाइफ जी है, व पिर जो आप जिस एनर्जी में लोगी वो नेक्ट फूल मून पे आएगा, तो अभी क्या एनर्जी है, तीक है, आपकी और आपकी परसन की, इसके बाद क्या किस एनर्जी में आप ट्याप करने वाले हो, यह मैं अभी आपको ट्यालो रिडिंग से बताने वाली हूँ, और यह जो पाल रिडिंग होने वाली है, यह इस पर मैं थोड़ा यूनीक करने वाली हूँ, मैंने दो गौड को चुना है, आप लोग जिनको ज्यादा मानते हो, जिनको जिस एनर्जी से, जिस तक्तों से आप ज्यादा कनेक्टेर हैं, आपको वाली पाल सेलेक्ट करना, उस आ क्रिष्णा को याद करिए, अपने आंके बंद करिए और देखिए कि आप किन से जादा कनेक्ट वोड़े हो, तो पहले मैं करूंगी महादेव वालों की लिए लिडिंग, जिनोंने भी जो महादेव को मानते हैं, तो उनकी और उनके परशन के नर्जी निकार लूँगी, तो उसके बाल हम श्रीक कृष्णा को जो भी मानते हैं, उनकी डिडिंग करेंगे, ठीक है, तो आज की डिडिंग काफी इन्रेटेड हो, और आप लोगो को मजा आए, सुनके, इस फूल मून पे क्या इफेक्ट होने वाला है, इसके क्या असर होने वाले है, कुछ सिम्टॉ बताऊंगी, इसके कुछ रिजल्स भी बताऊंगी, आप ऐसंस पूल यहां बने रहीएगा, और देखते हैं, तो देखते हैं, आपकी पहले मैं आपकी एनर्जी निकालूंगी, आपकी एनर्जी किस हद तक रिजोनेट कर रही है, उसी लेबल पे आपकी पर्सन की भी एनर जिक्या है, आपके लिए क्या संदेश है, जैसा कि श्रावबन का मन फुरू होने वाला है, और सुम भाड़ का ब्रत भी होता है, तो आई होब आप लोग रखेंगे, इस्पिसली जो ही फैमिन्स होती है, वो तो रखती ही है, तो आप रखना बहुत अच्छी वाइस आती ह के लिए बहुत उर्जा मिलती है, और यह हमारे इनजियर्टिक बाड़ी के लिए बहुत ही हिल्फूल होती है, हमारे देखते हैं, आपके आपके कार्स, कार्स में आपके समने में निकालूंगी, एट ऑप सौर्ट का काड़ा है, सिक्स ऑफ वैंटिकल्स का आया है, अपके देखते है रिए है, आपके लीवrí उत्लॉट कचे हैं ने शर्ट का अवह ये पृटला की थे. वैंट्वरीं और स्योवे खाललून रहाा ठार वी का वाजोगी, यह हमचे आपके का शाले पूर देखते हैं, जुक्ती हम पूבते हैं, और से आपके काूंते हम गीए देखिए अभी की जो एनर्जी आ रही है इसमें कहीं न कहीं आप एक बंधन में दिख रहे हो एक कोई बॉंड या फिर सूर कॉंट्रेक्ट ऐसा रहा है इसके कारण की आप जो सफ्रिंग या जो चीजे जहेल रहे हो वह आपको अपनी कॉंट्रेक्ट के कारण जहेलना पर र पे कर रहे थे कहीं न कहीं कर्मा पे कर रहे थे और जिनसे भी आप दील कर रहे थे वो एक कर्मा ही था यहाँ देखो गिवन टेक्ट वाला कनेक्ट जो है सिच्वेसन है चाहे वो आपके आजपास के लोग हो जिन लोगों से हो सकता है आजपकर की जो एनर्जी आपका किसी से कुछ बिवाद हो ऐसे सी एनर्जी है है ना आपकी वाइव की नहीं हो के साथ आपका बनाव नहीं हो लोग आपके लाइव से जा रहे हो तो एक गीवन टेक वाला जो वाली जो चीजे थी वो चीजें जो हैं वो होती हुई आगे बढ़ रही हैं और आप दिवाइन की अपनी है और अपने पावर्स को पहचाना है अपनी पावर्स को अपने सूल को पहचाना है अपनी एनर्जेटिक अपनी जो आपकी जो एनर्जी लेवल है उसको पहचानो और अपनी मैस्कुलिन और फैमिन एनर्जी को बैलेंस करो मतलब अगर आप फैमिन है हमारे विवस पूरी सिद्धत से करना इस सारी चीजें एक ऐसी है कि मुझे आज गार्डेंस आ रहा है आपके लिए आप कैसे करते हो तो यह पता नहीं क्यों आ रहा है और फाइव पैंटिकर्स कुछ चीजों को छोड़के आप खुद आप निकलोगे ऐसे कोई कार्मिक परसन होंगी या फिर कुछ ऐसी चीजें जहां से आप अब तक निकल नहीं रहे थे वहां से अब आप खुद निकलोगे हां निकलने में आपको प्रॉब्लम होगी उस चीज से तकलीफ होगी चाहाए वो कोई वर प्लेस हो जो वहां से अभी आप निकलेंगे और वहां से निकलके आप अप पर्सन की एनर्जी देख लेंगे हैं ठीक है आपकी पर्सन जो है आपकी पार्टनर जिनके लिए आप रेडिन देखते हो वह आपके लिए क्या सोच रहा है उनकी क्या एनर्जी है क्या इमोसंस है उनकी अपनी भी लाइफ में क्या चल रहा है और साथी साथ वह आपके लिए इंतचार कर लो जितना बेकराड हूँ मैं खुद को बेकराड कर लो मेरी धरकनों को समझो तुम भे मुझसे प्यार कर लो यह सौंग है जो चैनल हुआ है और देखो जैसे ही मैं मैंसलिन इसेंस की आपके पार्टनर के लिए कार लिए जो भी देख रहे हैं तो हमारी वीवस के लिए और हमारी वीवस के जो पार्टनर है अभी जब जैसे ही मैंने उनके लिए रिटिंग निकाने जरू की तो देखो यह सौंग चैनल हो गया तो यह मैंसेस होगा सौंग के तूरू नाया है कुई नौक सौर्ट का काड आया है आपके पार्ण के एनर्जी में किंग अप कप्स का आया है इच आफ पैंटिकल्स हाया है अप आय पहरा है नायग आफ वान्स जियू के तो आपके पार्ण की नौक आपके पार्ण की इन्होंने भी महादेश को चुना है यह आप देखो यहां पे क्याण ऑफ सौर्स यहां पर अप की प्रहजर्जे मैंने आपको बोला था आपके अंदर की यहां पर यहीं आरेगा आपके पार्डर की जो फैमिन अनर्जी हैं वो भी कही न कही फैमिन अनर्जी तो बैलेंस करी रहे हैं उनके अंदर जो फैमिन के जो गुन्य क्यारिस्टिक हैं कुछ चीज जो होनी चाहिए एक मेल में जो उनको एक अच्छा प्रूस बनने में मदद करती है, यह साथ चीज़ें डवलब हो रही है, साथ में एक्सन लेना सिक रहे हैं, एक फैमिनीन वाली जो अच्छी क्वालिटीज हैं, जो उनमें नहीं थी, वो चीज़े कहीं न कहीं उनके अंदर एक डैवलब हो रही है King of Cups एक जो मुझे एक ego attitude वाला जो एक उनका scenario था ये मुझे कहीं न कहीं जो मुझे intuition आ रहा है ये डाउन हो रहा है उनका ये डाउन हो रहा है और वो अपने काम को बहुत ही effort लगा के कर रहा है बहुत महनत कर रहा है जिन चीज़ के लिए जिस काम के लिए वो आपको छोड़ के गए थे यहां पर वो काफी सिदद से करते हुए नज़र आ रहे हैं काफी dedication से करते हुए नज़र आ रहे हैं और इसका result भी उन्हें मिल रहा है उनके आज़ पास काफी सारी opportunities हैं काफी शारे options हैं चाहे वो काम को लेके हो या फिर पार्टनर को लेके हो लेकिन वो कहीं न कहीं आपकी energy के साथ connect है और उनकी जो नजर है कहीं न कहीं आपको stock करते हैं और आपसे बात करना चाहते हैं वो आपके लिए ही feel करते हैं और यहां पर मुझे आभी भी फिर ये करते क लड़को हो गया माइंड से मैं बता दूंगी तो यहां पर fit the chariot का card है यहां पर आपके बार्टनर को कहीं न कहीं एक जो भी चीज वो कर जो भी काम को कर रहे हैं उसमें वो एक सफलता चाहते हैं सफलता के पीछे वो बहुत जाल success के पीछे भाग रहे थे और यह success उनको कह अची रहा पर एक अगर उनको failure भी मिला है failure तो मिला ही मिला कहीं सकसेस भी मिलता हुआ दिक रहा है और यह success मिल रहा है यह उनकी soul voice को वो सुन रहे हैं कहीं अपनी soul calling को सुनते हुए आगे बढ़ रहे हैं अपने साइर responsibility को लेते हुए success के तरह बढ़ रहे हैं और यह spirituality में अभी ने हैं इनका एक एक रूज़ान आए अभी तक अगर इनमे भक्ति भाव और अध्याइत्मिक्त्थ भूल नहीं था तो कही न कही न हो ने खुद को इंप्रूब करने सुरूब करती है छाहे होगा और झाहे खुद को इंप्रूब करने क crumbs यहां ग identifies ऑड़ीयक हो ऐसा सा कुछ करने का मुझे आराइक ऑ रहा है और उनको इस चीज़ की जो vendारा हम इस की जो फीली है कि तो यहां पर मुझे वो दिख रहा है जो किसका की फील उनको हो रहा है वो अपने कनेक्शन को जैसे होता है कि शिप और शक्ति का कनेक्शन होता है ऐसा सा राधिक्रिश्म का कनेक्शन होता है तो यहां पर महादेव की कार्ड के लिए हमने यह कार्ड निकाला था ठीक है फैमिलिन एनर्जी है उनको काफी में पार्टनर और थालांवस। मतलब इससा मैंने कहा था कि यह बहुत पार्च लाइफ को जनमय का। कनेक्शनग भाए तो दो कार्ट्स ऐसे ही आहे हैं। तो इस चीजों का उने खाने कहीं एहसास बहुत अच्छे से अब होने लगा है दिर आपको भीकिवेव लागा है और शेरा है उन्यद मौरा एक निया लिए है और अगल नहीं भीयाद कर तो अभी कोरूमिस लेवल पर आपको बहुत किस ओर परीन है या तो सब्हाइस कर रहे हैं कि आपोल कोंतर म्हुं करता हैं और एक गाना इसी पर मुझे आ रहा है ऐसा कुछ था सिर्फ मूवी का कोई गाना है यह जमी यह आसमा ऐसा कुछ है कुछ रहे ना रहे प्यार तो हमेशा रहेगा तो यह जो आपका कनेक्शन है यह हमेशा के लिए है और इस चीज़ का अहसास है वह उनको काफी अच्छे से एक दीप लेवल पे पो रहा है और कभी न कहीं अदर हिम्मत जुटा भी रहें कि आएं आप से कॉंटक्ट करें लें लेकिन पता है कि आप उन्हें अशा लगता है कि आप गुसा करोंगी या फिर नहीं अपनाओगी या फिर उन्हें इग्नोर करोंगी तो इसलिए वो उनके काफी हिम्मत करना पड़ रहा है तो बैस देखती हूं कि इस फूल मून पर क्या हो आप से कॉंटेक्ट करेंगे क्या हो करेंगे बिल्कुल देखे एक रिकन्शलेशन यूनियन यहां पर दिख रहा है कि आपकी वानर जो है वह आएंगे चांसेस हैं और चांसेसे कि कुछ लो आपकोजल लेगे आए टेन आपकोफ का मतलब जो इमोशन से वह उन्हें भड़बर के महसूस हो रहा है बहुत ज्यादा बहुत ही इंटेंस लेवल का तो यह यह लाइफ आपके साथ चाहते हैं और इसके लिए आपके से कॉंटेक्ट करेंगे हैं ऐसे दियान अजी तो कित इंकली श्रीकृष्णा सब कुछ हैं जैश्रीकृष्णा आए देखते हैं आपकी रिदिंग पहले फिर आपके बार्णर की रिदिंग देखेंगे हैं थ्री ओफ कप्स सेवन ओफ कप्स देस्टार ओमाइगाड एट अफ वांड्स आपकी इनरजी एट ओफ फेंटिकल्स याद्वेकल्स है देविल है नाइन ओफ सॉड्स है अभी हम यहां से देखें तो आप कहीं नहीं इस कन ہ Legs एक थर्ड पार्टी थर्ड पार्टी इस हो है अगर किनी कुछ डील कर रहा है तो वहां पर एक थर्ड पार्टी इस हो दिए आप कुछ वर्ड कर रहा है तो वहां पर भी कुछ लोग आपको हैं जो आपको पलिशान करते हैं हालांकि आप खुश रहने की कोसित करते हैं , इस चीज को काफ़े बैलंस करने की कोसित करते हैं और लेकिन यह चीज आपके लिए और कनष्यूजञ होता जा रहा है कि मैं अपने इतने इतने एक नोगों को इतना रिस्पेक्ट कर रही हूं इस तरीक से हैंडल करी हूं चाहे उस दे फिर भी जो यह चीज़ हैं यह कुho रही है यह आपको कहीन कहीं कन्फ्यूस कर रही हैं लेकिन यह आपकी लाइफ को बहुत आगे के लेवल टक लेकि झाहेंग यह क्योंकि आप बहुत चीजों को बहुत जादा करना और समझना आपको बहुत understanding बनाएंगी यह जो challenges आड़ेंगी आपको बहुत understanding बनाएंगी और आपके अपने authentic और pure वर्चन में जो कि आप हो जो आपका रियल रियल सेल्फ है जो कि आप हो रियलिटी में आपकी जो potential है जो आपकी powers है उसको यह निखाड़ेंगी और आपको काफी उचाई तक लेके जाने वाली है यह जो फूल्मून है आप कहीं यह मैसूस कर रहे हो लेकिन यह फूल्मून का जो असर होगा यह आपको uplift करने वाल आपके पास अच्छे रिस्ते आ सकते हैं और यहां पर लेकिन यह ना कि कुछ चीज़ें हैं जो कि आपकी कुछ लोग हैं जो आपकी लाइफ में अपनी negativity सेंड करते हैं जो नहीं चाहते हैं वाकई में कि आपकी ग्रोथ है मुझे चीज़ें बोलना अच्छा नहीं लगता है मैं इसने को सपोर्ट नहीं करते हूं लेकिन होते हैं कुछ लोग लेकिन उनके चाहने से कुछ नहीं होता है मैं जानती हूं कि और को एनर्जी एफेक्ट करती है और यह सांटिफिक है सांटिफिक है कि अगर कोई बुरा सुचने वाला आदमी हमारे सामने आता है तो हमा कर लेता है तो कुछ लोग के पास बैठके मैंचने महसूस करते हो उन लोग के साथ रहो क्योंकि वह आपके जहां रहेकर आप दाउन होती है उनके साथ रहा चोड़ दो उनके साथ connection में रहना छोड़ दो उनके लिए बोड़ा नहीं सोचना लेकिन connection में रहना छोड़ दो तो लोग यहां पे उनके energy काफी effect करिए लेकिन आप अपने काम को अच्छे से करिए handle अपने अच्छे से संभाल लिए अपने काम को और इसका जो result है वो आपको बहुत अच्छा मिलने वाला है कुछ ने कुछ चीजों को लेकि आपको थोड़ा सा stress हो सकता है तोरा सर में heaviness हो सकती है कुछ पुराने thoughts आपको surface पर आ सकते हैं तो यह सब चीज़ें आप ना करें आपके लिए guidance है कि आप आगे बढ़िए अपने thoughts को जीदिए आप आप जो चाहते हैं आप पूर सुचिए इस तरीके से आपको अपने उपर जो है को काम करना है आगे मैं देखती हूं आपके person की energy देखते हैं स्रीक किस्चना क्या चाहते हैं आपके लिए क्या है क्या है क्या है क्या है क्या है आपके person की energy oh my god four of one कितना अच्छा काड आया है और पहली पार नहीं ace of swords वाँ four of swords death temperance अभी देखो आप यह जो person है यह कहीं न कहीं reunion चुहाते हैं और reunion के लिए आएंगे जल्दी ही आपसे connect करेंगे आपसे connect भी करेंगे और अपनी फीलिंग भी एक्सप्रेस करेंगे लब कहीं न कहीं यह family चाहते हैं एक घर चाहते हैं दोनों ही रिडिंग्स में इतनी संदर रिडिंग आएंगी कि I can't think ever इतनी संदर कार्ड्स आये हैं तो I hope ऐसा ही हो जैसे कार्ड्स में आये हैं उनको रियालाइज हो और वह आये मतलब वह इसी जो कर्ण में सोच रहे हैं तो आये यहां पर एक जो positive thoughts है वो उनके अंदर आने शुरू हो गया है आपको लेकर और कहीं न कहीं वह प्रे कर रहे हैं कि आप connect करो आप खुद आगे से connect करो उनको लेकिन मुझे लगता है कि आप पावर में आ चुकि हो आप हाड मीमाने वाले हो क्योंकि आप पावर अपने efforts दे या फिर किसी specific journey का नाम डेत जो अब तक जो आप suffering जेल रहे हैं वो चीज़ कहीं न कहीं end होगी उन्हें लगता है कि यह जो जो चीज़ें वो कर रहे हैं वो गलत है उन्होंने गलत किया है और इन चीज़ों को खटम कर दिया जाए और एक new beginning stress new beginning start की जाए इस बाड़े में सोच रहे हैं और balance करना चाहरे हैं इस connection को आपके और उनके बीच balance करना चाहरे है क्योंकि उनकी soul calling आनी सुरू हो गई है उनका भी intuition यह कह रहा है कि चीज़ों को balance कर लेना चाहिए angels जो है वो उने guide कर रहे हैं और उनका जो है दिल और दिमाग के बीच दीरे-दीरे एक balance बन कि क्या सुच रहा है वो आएंगे आपसे contact करेंगे या फ़र नहीं को balance करेंगे और next case कहीं न कहीं वो एक हाडा हुआ ठका हुआ महसूस कर रहे है खुद को ठीक है ठका हुआ महसूस कर रहे हैं उनके अंदर की जो इच्छा है वो वही है वो energy उनकी बता रही थी दस्तानी वो आएंगे और वो जब आएंगे ना तो authentic self में आएंगे है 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 स्ट्रेंथ हैं हाइली की contact करें लेकिन मुझे यहां पर 50% लोगों के लिए ही आ रहा है जो भी देख रहे हैं उनके लिए आएगा बाकी के लिए सब्सक्राइब कोई energy नहीं है लेकिन बहुत सारे लोग हैं तिल्के लिए आ रहा है कि वो contact करेंगे next seven days के time के बाद chances हैं okay so आप लोग को कैसी लग reading ज़रूर बताईएगा resonate करें तो comment में बताईए और बाकी claim this energy ठीक है चलती हूं मैं बाबाई थेंक you thank you for watching